रावण का वध भगवान राम के हाथों हुआ था। आप जानते ही हैं कि रावण दुनिया का महान विद्वान था। जब राम और रावण के बीच युद्ध हुआ तो रावण की हार हुई। रावण मरणासन्न अवस्था में था, तब भगवान राम ने लक्ष्मण को रावण से शिक्षा लेने के लिए कहा, क्योंकि राम भी जानते थे कि रावण इस संसार के नीति, राजनीति और शक्ति के महान पंडित थे। इसलिए राम ने लक्ष्मण से कहा कि तुम रावण के पास जाओ और उनसे जीवन से जुड़ी ऐसी शिक्षाएं प्राप्त करो जो तुम्हें कोई और नहीं दे सकता। भगवान राम की बात सुनकर लक्ष्मण मृत्युशैया पर पड़े रावण के सिर के पास जाकर खड़े हो गए। लेकिन लक्ष्मण ने काफ़ी देर खड़े होने पर भी रावण ने कुछ नहीं कहा। लक्ष्मण राम के पास वापस आ गए और कहा कि प्रभु, मैं बहुत देर तक रावण के पास खड़ा रहा, लेकिन उसने कुछ नहीं कहा। तब भगवान राम बोले कि किसी से ज्ञान प्राप्त करने के लिए उनके सिर के पास नहीं बल्कि चरणों के पास खड़ा होना चाहिए। ये सुनकर लक्ष्मण दशानन के पैरों में जाकर बैठ गए। तब महाज्ञानी तथा प्रकांड विद्वान रावण ने लक्ष्मण को जीवन की कुछ अमूल्य बातें बताईं। आइए जानते हैं उन बातों के बारे में। रावण ने लक्ष्मण को पहली सबसे महत्वपूर्ण बात ये बताई कि शत्रु तथा रोग को कभी छोटा नहीं समझना चाहिए। छोटे से छोटा रोग भी प्राणघातक हो सकता है, छोटे से छोटा शत्रु भी खतरनाक हो सकता है। रावण ने राम, लक्ष्मण और उनकी वानर सेना को तुच्छ समझा था और वही रावण की मृत्यु का कारण भी बने। रावण ने लक्ष्मण को दूसरी ज्ञान की बात यह बताई कि अपने जीवन से जुड़े राज को जहाँ तक हो सके गुप्त ही रखना चाहिए, उसे किसी भी व्यक्ति को नहीं बताना चाहिए, चाहे वह आपका सबसे ही प्रिय क्यों ना हो। यदि वह रहस्य किसी के सामने आ गया तो उसका जीवन पर बुरा प्रभाव पड़ सकता है। रावण के नाभि में अमृत कुंड होने का रहस्य विभीषण को पता था और यही रावण की हार की वजह बना। रावण ने लक्ष्मण को ज्ञान देते हुए कहा कि किसी भी शुभ या अच्छे काम के लिए देरी नहीं करनी चाहिए, वहीं अशुभ काम के लिए जितनी देरी संभव हो करें और उसे टालने का प्रयास करना चाहिए। अपनी शक्ति और पराक्रम में इतना घमंड नहीं करना चाहिए या इतना अधिक अंधा नहीं होना चाहिए कि शत्रु तुच्छ लगने लगे। मुझे ब्रह्मा जी से वरदान मिला था कि मानव और वानर के अलावा मुझे कोई नहीं मार सकेगा, लेकिन इसके बावजूद मैंने इन्हें तुच्छ मान लिया और यही मेरी सबसे बड़ी भूल थी, जिस कारण मैं आज मरणासन्न अवस्था में पड़ा हूँ। रावण का अगला उपदेश था कि अपने शत्रु और मित्र के बीच पहचान करने की समझ होनी चाहिए। कई बार हम शत्रु को अपना मित्र समझ लेते हैं, जो कि बाद में हमारे शत्रु साबित होते हैं। वहीं जिसे हम शत्रु समझकर पराया कर देते हैं, वही हमारे असली मित्र होते हैं।
रावण का आखिरी उपदेश था कि किसी भी पराई स्त्री पर बुरी नज़र नहीं रखनी चाहिए, क्योंकि जो व्यक्ति पराई स्त्री पर बुरी नज़र रखता है वह नष्ट हो ही जाता है। जय श्री राम। कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।